Hello students, let's see the question. So the question says iron doesn't burn on heating but iron fillings burn vigorously when sprinkled in the flame of the burner. Why? तो ये जो लाइन है ना बच्चों, ये एकदम एनसीईआरटी से सीधा सीधा कॉपी किया गया लाइन है। तो इसका मतलब क्या है? मतलब है कि iron चंक ले लो आपको या फिर रॉड ले लो, इसको अगर हीट करते हैं तो वो बर्न नहीं होते हैं, जलते नहीं हैं। लेकिन iron filings, basically iron filings का मतलब iron पाउडर समझ लो आप एक तरीके से, ठीक है। तो इसे अगर हम छिड़काते हैं बर्नर के फ्लेम के ऊपर, यानी स्प्रिंकल करते हैं, तो तब ये विगोरसली जल उठते हैं। ऐसा क्यों? देखो, इसको समझने के लिए हमें कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। आप एक चीज़ यहाँ देखो, राइट, इसे हमने चार टुकड़े किए। थ्री डी में समझना है आपको, राइट, टू डी में ड्रॉ कर रही हूँ, लेकिन थ्री डी में आप डेफिनेटली इसको इमेजिन कर पाओगे, क्लास टेन में आ गए हो, डेफिनेटली आप कर पाओगे। तो ये देख लो, मानो this is the situation A and this is the situation B. तो सिचुएशन ए में रहा जो चंक है उसमें सरफेस एरिया जितना है उससे ज़्यादा सरफेस एरिया बी में है। यानी अगर आप किसी चीज़ों का टुकड़े टुकड़े करते हो तो उस टुकड़ों का जो टोटल, यानी ये जो पार्ट्स है, इस पार्ट्स के total surface area is always higher than the initial surface area. तो यहाँ हम लिख लेते हैं, हमने इसको क्या किया है, सरफेस एरिया इंक्रीज करवा दिया है। कैसे? इसके टुकड़े करके, राइट, इसको पार्ट्स में डिवाइड करके। तो लिख भी लेते हैं वो भी, डिवाइडेड इनटू पार्ट्स। अब थोड़ा सा iron के केस में समझते हैं। मानो कि ये हो गया आपका iron का चंक, जिसको हम हीट कर रहे थे लेकिन जल नहीं रहा था, बर्न नहीं हो रहा था। इसे अब हमने ऐ-, ऐसा किया कि इसको हमने पाउडर में कन्वर्ट कर दिया। यानी समझ रहे हो कितने सारे टुकड़े, बहुत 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 टुकड़े, आप काउंट भी नहीं कर सकते हो इतने सारे टुकड़े, राइट। तो ऐसे पाउडर में हमने इसको डिवाइड कर दिया या फिर मानो इसको कन्वर्ट कर दिया पाउडर में। तो अब इसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर गया है, right. Surface area, total surface area इसके बारे में अगर बात करें तो बहुत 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 ज़्यादा है with respect to this chunk, right. Surface area is increased multifold, बहुत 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 ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। क्योंकि एक चीज़ समझ के देखो, अगर मैं दूसरा कलर यूज़ करती तो आपके लिए इजी रहेगा। मानो ये जो अंदर का कुछ, अंदर का ये पार्ट, बाल्क के अंदर का ये पार्ट पहले तो एक्सपोज्ड नहीं था, अभी आपने टुकड़े कर दिए तो यहाँ से जो टुकड़े निकल के आए हैं तो अब उसका सरफेस एक्सपोज्ड है, यानी एक्सपोज्ड सरफेस। बेसिकली हम किस सरफेस के बारे में बात कर रहे हैं कि exposed surface, exposed surface is increased. अब क्योंकि एक्सपोज्ड सरफेस इंक्रीज हो गया है तो कांटेक्ट भी तो ज़्यादा होगा ना आयरन के साथ, है ना। आयरन के साथ ये जो ऑक्सीजन का बर्न हो रहा है, मतलब किसका रोल है, ऑक्सीजन का ही रोल है। बर्न हो रहा है मतलब ऑक्सीजन का ही रोल है। तो आयरन के साथ ये जो ऑक्सीजन का जो कांटेक्ट है, या फिर आप फ्लेम का भी मान लेते हो तो फ्लेम का भी कांटेक्ट जो है, तो कांटेक्ट इंक्रीज हो, हो गया है, है ना। तो लिख लेते हैं कांटेक्ट इज इंक्रीज्ड, क्योंकि जितना ज़्यादा सरफेस एक्सपोज्ड रहेगा उतना ज़्यादा कांटेक्ट इंक्रीज करेगा। तो क्योंकि कांटेक्ट इंक्रीज कर गया है तो रिएक्शन रेट इंक्रीजेस, और इसी के चलते आपको मिल रहा है क्या, विगोरस रिएक्शन। तो मेन खेल किसका है, मेन खेल है सरफेस एरिया इंक्रीज होने का, एक्सपोज्ड सरफेस एरिया इंक्रीज होने का। समझ में आ गया? तो चलो देख लेते हैं वो कौन से ऑप्शन में दिए गए हैं। ऑप्शन बी में हमें दिख रहा है कि the surface area of iron filings is much larger than that of solid piece of iron, allowing more contact with oxygen, more contact with oxygen and thus a more vigorous reaction, right? So this is your answer option B. अब ऑप्शन ए में लिखे हैं iron filings are coated with flammable substance, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ है ही नहीं। So this is wrong statement. Iron filings are chemically different, of course not, it's not chemically different. Iron chunk जैसे है वैसे ही आयरन ही है, दोनों में ही Fe ही है, यानी आयरन एटम ही है। So C is also not applicable here. So your answer is option B. I hope ये समझने में आपको कोई डिफिकल्टी नहीं है। Thank you so much.